देश में सात चरणों में मतदान होना है, जिसके तीन चरणों का मतदान संपन्न हो गया है। आज चौथे चरण पर मतदान किया जा रहा है, जिसके लिए 10 राज्यों के छियानवे सीटों पर मतदान किए जा रहे हैं। इस मामले में उप मुख्यमंत्री अरूण साव का बयान सामने आया है। उप मुख्यमंत्री अरूण साव ने कहा कि तीन चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं, चौथे चरण का मतदान हो रहा है। मैं सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि लोकतंत्र के महापर्व में हिस्सा लें। तीन चरणों का जो रुझान दिखा है वह बताता है कि नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए जनता वोट दे रही है।
तीन चरण के मतदान संपन्न हो चुके हैं। चौथे चरण का आज मतदान हो रहा है। मैं सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि लोकतंत्र के महापर्व में अपनी सहभागिता दें, मतदान करने अवश्य आए और जो तीन चरणों का रुझान स्पष्ट रूप से दिखा है वो बताता है कि ये चुनाव नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए जनता वोट कर रही है। जनता घरों से निकलकर आकर मोदी जी को अवसर देना चाहते हैं, आशीर्वाद देना चाहते हैं, तो निश्चित रूप से ये चौथा चरण भी भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी के लिए अच्छा होने वाला है।